पेट्रोलियम कंपनियों ने एक बार फिर रुप भोगताओं को छटका दिया है पेट्रोल की कीमतों में 16 पैसे प्रति लीटर की बड़ोत्री की गई है जबकि घरेलू गैसलेंडर एल पीजी के दाम भी 50 प्रे महगी कर दिये गई है और वहीं बात करें राजधानी जयपूर की तो जहां साधारन पैट्रोल करीब 90 रुपी और हाई स्पीड पैट्रोल करीब 94 रुपे प्रति लीटर बिक रहा है जबकि गैसलेंडर भी 598 रुपे की बज़ाए 648 का हो गया है पिछले बर्श की तुलना में घरेलूस गैसलेंडर करीब 100 रुपे महेंगा हो गया है और वहीं पैट्रोल की बात करें तो यह भी आए दिन 16 पैसी से लेकर 1 रुपे तक घटता बढ़ता रहता है आपको बता दे कि कोविट के काल के दौरान पैट्रोलियम कंपनियां स्वातिता की आड में मुनाफा खोरी का जरिया बना रही है जबकि अंतरवास्टिय बाजार में पैट्रोलियम कीमत घटी है इसका चाज़ा लिया जैपूर में पेट्रोलियम कंपनी के पंप पर हमारे प्रधान संबादाता नीरस शर्मा ने और बात की उपवोकताओं से पेट्रोलियम कंपनीयों ने एक बार फिर पेट्रोल के दाम बढ़ा दी हैं सोला सोला पैसे करके लगातार यह बढ़ोतरी होती जा रही है आज इस ती है कि राज़िदानी जैपूर में हाई स्पीड पेट्रोल के दाम 90 रुपे 11 पैसे और साधारन पेट्रोल के दाम 90 रुपे 10 पैसे पहुच गए हैं जो की आम व्यक्ति के जो नौकरी पेशा व्यक्ति ये काम धंदे वाला व्यक्ति है उसके लिए कहीं न कहीं मासिक उसका जो बजट है उसके ओपर एक बड़ा एफेक्ट डाल रहा है क्यों पैट्रोल बढ़ाने के लिए जिनाब क्या नाम आपका मेरे नाम पन्यकाय सर पढ़ रहा है पेट्रोल पड़ा गया कैसे गरीब आदमीं तो कुछ करी नहीं सकता तो पेदल चलने के लिए मजबूर हो गया क्या किया जाए बहुत पर पहले आप किस जमाने से पेट्रोल ड लाया उस तेम पर डाही रूपे लीटर था अब आप तुदी के आस्मान चूरी कीमत आथ बढ़ाने ने चाहिए ना वत कम दोर होना चाहिए और ज्यादा होने चाहिए क्योंकि अमेंगाई बहुत जादा हो चाहिए कितने सिलिंडर है अब कि सब मेंबर के साथ है मैं अच अब बढ़ा दी पहले से कम आता बढ़ा दी पैसे महंगाई महंगाई बढ़ रही है गट रही है बढ़ रही है कहां तक जाई परशान तहीं नहीं है सब कमजोर कर रहे हैं कि रहने का लोकडाउन के टाइम में कमाई बढ़ी है घठी है देखो साब हमारी तो जो ऑन डूटी में सेम चल रही है अभी एट परजेंट मगर बाकी महंगाई देखते हुए तो कंट्रोल कर रहे हैं कंट्रोल होना थी पहीन कहीं से इसका असर पड़ है आम और खास सभी वर्ग जो हैं कहीं ने कहीं प्रभावित हो रहे हैं पेट्रोलियम कंपणियों को सच्चंत किया गया या सतंत्र किया गया उसका अर्थ यह नहीं था कि मनमानी वसूली जो है वह आम भोगता के साथ करने लग जाए कोरोना का ये काल चल रहा है ऐसे में वक्त की नजागत ये कहती है कि कुछ रियायत या रिबेट आम जंता को मिलनी चाहिए थी लेकिन हो इसका उल्टा रहा है जो लोग अपने काम धंजे के लिए निकल रहे हैं उसमें कोरोना वारिस भी शामील है आम लोग भी शामील है रोजगार की चाहा के अंदर जो शर्मान, News India, Jaipur